नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel English literature in Hindi पे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक पोएम जिसका नाम है एपिसल टू डॉक्टर ARBUTHNOT और ये लिखी गई थी ALEXANDER POPE के द्वारा। तो एपिसल का मतलब होता है एक लेटर, एक पत्र जो किसी को संबोधित किया जाता है वर्स में या पोएट्री में, तो उसे एपिसल कहते हैं। तो जैसा कि इसका टाइटल कहता है कि ये डॉक्टर ARBUTHNOT को लिखा गया था। ये डॉक्टर ARBUTHNOT जो थे ये एक फिजिशियन थे, ये एक स्कॉलर भी थे, ये राइटिंग भी करते थे और ये ALEXANDER POPE के फ्रेंड थे। तो जब वो सन 1734 में बीमार हो गए थे और वो उन्हें काफ़ी गंभीर बीमारी हो गई थी, तो जब ALEXANDER POPE को पता चला कि वो बीमार हैं और अब कुछ दिनों के मेहमान हैं, तो उन्होंने ये पोएम उनको समर्पित की थी और उनको नाम, जो पोएम का टाइटल है वो भी इस प्रकार से दिया गया है। तो ये पोएम एक तो उन्होंने मेमोरियल के रूप में उनको लिखी, लेकिन उन्होंने इस पोएम में एक तीर से दो शिकार किए गए हैं। इस शिकार कैसे किए गए हैं? क्योंकि इस पोएम के थ्रू उन्होंने जो उस समय के घटिया पोएट थे, जो नए नए पोएट थे, जो पैसे के लिए काम करते थे, जो चुरा कर लिटरेचर लिखते थे, उनके ऊपर बहुत ही बुरा अटैक किया है, सैटरिकल वे में उनके ऊपर अटैक किया है। तो ये पोएम उन्होंने कंपोज की थी 1734 में और पब्लिश की थी 2 जनवरी 1735 में। और जो डॉक्टर ARBUTHNOT थे उनकी मौत हो गई थी सत्र सत्ताईस फरवरी 1735 को। मीन्स ये पोएम पब्लिश होने के 8 वीक बाद उनकी डेथ हो गई थी, क्योंकि वो किसी बीमारी से ग्रसित थे। हालाँकि इस पोएम में जो कुछ पार्ट हैं वो उन्होंने पहले कभी लिख दिए थे 1734 से पहले, लेकिन उन्होंने इनको यहाँ पर पोएम के अंदर डाल दिया था। पहले जो लिखे लिखाए थे और यहाँ पर कुछ पार्ट लिखे और कुछ उनको भी ऐड कर दिया था। तो दोस्तों ये एक 419 लाइंस की पोएम है, बहुत ही लंबी पोएम है जो कि हीरोइक कपलेट में लिखी गई है। वैसे तो हम अगर टॉपिक वाइज बात करें तो इस पोएम को हम 7 भाग में बांट सकते हैं। मीन्स ऐसा नहीं कि इसमें 7 अलग-अलग पार्ट्स हैं, ये पोएम एक ही है, लेकिन जो टॉपिक है वो जो पोएट कुछ कहता है तो वो चेंज हो जाते हैं बीच-बीच में, तो वो 7 पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। आपको आगे बताऊँगा एक-एक करके, और कौन सी लाइन से किस लाइन तक वो पार्ट हैं वो भी मैं आपको साथ में बताऊँगा, तो आप इस वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। summary स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो पोएम है इसका जो राइटिंग मॉडल है वो जो होरास एक महान ग्रीक पोएट थे, वो जब अपने ज़माने में जो सैटायर लिखते थे घटिया पोएट्स पर, उसी प्रकार से ये भी उससे मिलता जुलता है, क्योंकि वो जो होरास थे उन्होंने ये सैटायर्स इसलिए लिखे थे घटिया पोएट पे कि जो घटिया पोएट होते हैं वो जो पोएट्री का स्टैंडर्ड गिरा देते हैं उस ज़माने में, उस टाइम के कल्चर में। तो उन्होंने उन पर अटैक किए थे। तो इसी प्रकार से जो Alexander Pope हैं, इन्होंने भी जो घटिया घटिया और नए नए पोइट थे, जो जो कि पोइट्री चुरा के लिखते थे, दूसरे से कॉपी करते थे, उनके ऊपर अटैक किया है। तो ये होराशियन मॉडल पे आधारित है ये पोएम। तो स्टार्ट करते हैं इस पोएम के जो फर्स्ट पार्ट है उसकी summary, जो कि फर्स्ट पार्ट है वो पहली लाइन से लेके अड़सठवीं लाइन तक, means first to sixty eight lines तक है। तो जैसे ये पोएम स्टार्ट होती है तो जो Alexander Pope हैं, उनका जो एक प्राइवेट सर्वेंट है जॉन जिसका नाम है, वो उसको कहते हैं कि जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दो। वो दरवाज़ा बंद करने के लिए इसलिए कह रहे हैं कि वो जो सारे जितने भी नए नए घटिया पोएट हैं वो उनके घर के आगे खड़े हैं कुत्तों की तरह, लाइक डॉग्स, उनके हाथ में पेपर है, उनकी आँखों में आग है। और वो मतलब ऐसा नहीं, आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि दोस्तों वो रियल में वो पोएट वहाँ पर नहीं खड़े हैं, मीन्स मानसिक रूप से वो जो Alexander Pope है उनको परेशान कर रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि वो हमेशा मेरे पीछे पड़े रहते हैं, वो मेरे घर के सामने खड़े हैं, दरवाज़ा बंद कर दो। और वो कुत्तों जैसे कुत्ते किसी चीज़ को चेज़ करते हैं वो मेरे पीछे पड़े रहते हैं, तो तुम दरवाजे को बंद करके उसको लॉक लगा दो। फिर वो कहता है कि ये जो ये जो घटिया पोएट हैं ये मेरे पीछे इतनी बुरी तरह से पड़े हुए हैं कि मैं जहाँ भी जाता हूँ ये मेरे पीछे लगे रहते हैं। जब मैं अपनी रथ गाड़ी में बैठ के जाता हूँ, जब मैं अपनी बोट में बैठ के जाता हूँ तो ये वहाँ मेरा पीछा करते हैं। जब मैं कहीं प्रार्थना करने, प्रे करने के लिए जाता हूँ तो ये मेरा पीछा करते रहते हैं। अब ये यहाँ पर ये जो ट्विकनेम में मेरा घर है ये मेरे घर के सामने भी आ गए हैं, और अगर मैं अब मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया है तो ये दीवारों पे चढ़ रहे हैं। मीन्स ये मेरे पीछे इतनी बुरी तरह से पड़े हुए हैं। अब वो कह रहा है कि मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ और क्या ना करूँ। वो, वो इन जो ये नए नए घटिया पोएट हैं इनको एक बीमारी की तरह कंपेयर करता है, प्लेग से कंपेयर करता है। जैसे कि जो डॉक्टर ARBUTHNOT थे वो बीमार हो रखे हैं, प्लेग टाइप कोई बीमारी थी, तो उसी प्रकार से कहता है कि ये घटिया पोएट भी उस बीमारी की तरह हैं जो अच्छी चीज़ों को ख़राब कर देंगे। उसके बाद वो कहता है कि ये जो घटिया पोएट हैं इनका कोई सॉल्यूशन नहीं है। वो कहता है कि अगर, अगर मैं इनकी पोएट्री की को क्रिटिसाइज़ करता हूँ तो ये हर्ट हो जाते हैं, और अगर मैं इनकी पोएट्री को अप्रिशिएट कर देता हूँ तो ये उसी प्रकार की घटिया पोएट्री और ज़्यादा लिखते हैं, जिससे कि जो पोएट्री का स्टैंडर्ड है और ज़्यादा गिरता है। तो अब मैं बिल्कुल कंफ्यूज हो गया हूँ। उसके बाद जो पोएट है उन घटिया पोएटों को एक सलाह देता है, होराशियन सलाह कहते हैं जिसे कि तुम लोग अभी पोएट्री मत लिखो, तुम कुछ भी मत लिखो literature, तुम सिर्फ नौ साल तक प्रैक्टिस करो और कोई भी चीज़ पब्लिश मत करो। लेकिन वो पोएट फिर भी एग्री नहीं होते और वो घटिया पोएट्री पब्लिश करते रहते हैं। फिर उसके बाद वो घटरे घटिया पोएट्री करने के बाद Alexander Pope के पास आ जाते हैं और कहते हैं कि आप इसे करेक्ट कर दो। कभी कहते हैं कि आप रिश्वत ले लो और इसे पब्लिश करवा दो, और वो कहता है कि कभी कभी तो ये मुझे ब्लैकमेल भी करते हैं। तो इस तरह से देखा, ये तो फर्स्ट पार्ट था जिसमें वो उन सब घटिया घटिया पोइट को क्रिटिसाइज कर रहा है, फर्स्ट से लेके 68 लाइंस तक। उसके बाद जो सेकंड पार्ट है वो शुरू होता है 69 लाइन से 124 लाइन तक। तो उसमें वो क्या कहता है कि वो कहता है कि अब पॉपुलर होना भी एक गुनाह हो गया। मीन्स जो Alexander Pope थे वो एक अच्छे पोइट थे तो वो पॉपुलर थे, तो कहते हैं कि अब मेरा पॉपुलर होना भी मेरे लिए एक सज़ा बन गया है। वो सज़ा क्यों बन गया है? क्योंकि ये क्योंकि ये जो घटिया पोइट हैं ये मेरे को टारगेट करते हैं, मेरे ऊपर टॉन्ट करते हैं। उसके बाद वो जो कुछ घटिया घटिया बड़े पोइट थे जिनका नाम था कोली, हार्ले, बेवियस, बिशप, सेफोज, उनका नाम लेके बाय नेम लेके उनको इंसल्ट करता है। तो तब वहाँ पर कुछ जो, जैसे कि आपने देखा होगा कि अभी तक यहाँ पर हमको पोइट संबोधित कर रहे हैं, लेकिन आप बीच बीच में देखेंगे कि पोएम में कि जो डॉक्टर Arbuthnot है वो भी बीच में आके क्वेश्चन करते हैं Alexander Pope से। हालाँकि वो रियली में यहाँ पे नहीं है, लिखा पोएट Alexander Pope नहीं है, लेकिन उनको बीच में बस मेंशन कर दिया, जियोग्राफिकली वो यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। तो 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 डॉक्टर Arbuthnot कहते हैं कि आप ये जो सेटायर लिख रहे हैं इसमें किसी बंदे का नाम मत लीजिए, क्योंकि ये बंदे पॉलिटिकल इनकी अप्रोच है और ये आपको जेल में डलवा देंगे। तो जो Alexander Pope है रिप्लाई करते हैं डॉक्टर Arbuthnot को कि मैं किसी से नहीं डरता, मैं सच बोल रहा हूँ और मैं नाम लेकर कहूँगा। तो वो डॉक्टर Arbuthnot कहते हैं, एक जैसे कि जोक टाइप कहते हैं कि तुम नाम तो मैं भी नहीं लेता, हालाँकि मेरा कद तुमसे डबल है Alexander Pope. तो वो कहते हैं कि मैं तो नाम लेकर ही लिखूँगा। तो Alexander Pope डॉक्टर Arbuthnot से एक जोकिंग वे में एग्री नहीं होते हैं। उसके बाद जो Alexander Pope वो कहते हैं कि ये जो ये घटिया घटिया पोइट हैं ये कभी कभी तो मेरी फ्लैटरी करने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं कि कभी ये कहते हैं कि कि पोप जी आपकी जो नाक है वो जो एक पुराने महान साहित्यकार थे ओविड, उनकी नाक से मिलती है। कभी कहते हैं कि आपका जो कैरेक्टर है वो महान हरक्यूलिस और Alexander the great उससे मिलता जुलता है। तो वो कहते हैं कि हालाँकि ये सब कहते रहते, फ्लैटरी करते रहते हैं, तलवे चाटते रहते हैं, लेकिन मैं इनकी बातों की तरफ ध्यान नहीं देता क्योंकि मैं तो एक साधारण आदमी हूँ। उसके बाद जो थर्ड पार्ट है वो है 125 लाइन से 146 लाइन के बीच, ये एक छोटा ही पार्ट है। इसके बाद इस पार्ट में वो बताते हैं कि वो पोएट क्यों हैं, वो पोएट क्यों बने और वो literature क्यों लिखते हैं। वो कहते हैं कि मेरे ऊपर किसी का कोई बाध्य नहीं है, मुझे कोई कंपेल नहीं कर रहा कि मैं पोएट बनूं, ये मेरी इच्छा है इसलिए मैं पोएट्री लिखता हूँ। उन्होंने कहा कि जो ये वो एक लाइन यूज़ करते हैं हार्ड टू लर्न नंबर वाली, कि मैं नंबरों को याद नहीं कर सकता। नंबरों को करने का मतलब यहाँ पर ये है कि वो साइंस और उस टाइप से, साइंस टाइप में कोई स्टडी नहीं करना चाहते, उनके लिए वो थोड़ा डिफ़िकल्ट है, तो उनको पोएट्री पसंद है तो वो पोएट्री करते हैं। वो कहते हैं कि मैं पोएट्री और ये literature का काम इसलिए करता हूँ क्योंकि ये मेरे दोस्तों को पसंद आता है, मेरे रीडर्स को पसंद आता है। वो जब मेरी पोएट्री और मेरा literature पढ़ते हैं तो उनको आनंद मिलता है, तो इसलिए मैं पोएट्री लिखता हूँ। उसके बाद वो कहते हैं कि जो बड़े बड़े पोएट हैं जैसे कि जॉन ड्राइडन, उन्होंने भी मुझे अप्रिसिएट किया है। जब उनको मेरी पोएट्री अच्छी लगती है तो इतने बड़े पोएट को मेरी पोएट्री अच्छी लगती है तो मुझे और अच्छा काम करना चाहिए। उसके बाद जो फोर्थ पार्ट है जो कि 147 लाइन से 260 लाइन तक है, तो इसमें वो पहले कहता है कि वो इन पोएट पर, जो ये घटिया पोएट है, इन पर अटैक क्यों करता है। वो कहता है कि ये लोग पोएट्री का स्टैंडर्ड इतना गिरा देंगे कि पोएट्री नाम की चीज़ से लोग नफ़रत किया करेंगे। वो कहता है कि मैं इनके ऊपर अटैक इसलिए करता हूँ ताकि ये लोग कुछ इनको थोड़ा रिप्रीमेंड हो, इनको थोड़ा बुरा लगे और ये थोड़ा सा अपना स्टैंडर्ड हाई करे। वो उन्हें गधे और मूर्ख कहता है, ओपनली उनको डंकी एंड फूल कहता है। वो कहता है कि हालाँकि मैं इन्हें प्यार से भी समझाता हूँ, मैं इन्हें डिनर पर भी लेके जाता हूँ, लेकिन इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो वो कहता है कि कुछ कुछ जो ये घटिया पोएट हैं ये ऊपर मेरे ऊपर ताना मारते हैं, मेरे ऊपर सेटायर लिखते हैं, लेकिन मैं इनके सेटायर की कोई, मुझे कोई चिंता नहीं, क्योंकि ये खुद ही मूर्ख हैं, तो ये मे, मेरे ऊपर क्या इस क्रिटिसिज्म करेंगे, ये खुद मूर्ख हैं, इनको कुछ नहीं पता। उसके बाद वो बाई नेम से कुछ पोएट के ऊपर ताना मारता है। पहले वो कहता कि जो ये एम्ब्रोस फिलिप नाम के जो पोएट हैं, ये ये एक चोर हैं। वो कहता है कि ये जो ग्रीक literature है वहाँ से मटेरियल चुराते हैं और उसे अपने फॉर्म में लिख देते हैं और पैसे कमाते हैं। और बोला ये इतने घटिया हैं, अगर ये ओरिजिनल पोएट्री लिखें तो ये एक साल में जो ये एम्ब्रोस फिलिप है आठ लाइन भी नहीं लिख सकते हैं। उसके बाद वो दूसरे एक पोएट जिसका नाम है जोसेफ एडिसन, उनके ऊपर अटैक करता है कि वो कहता है कि हालाँकि ये थोड़े अच्छे पोएट हैं, लेकिन इनकी प्रॉब्लम ये है कि ये पूरी literature के वर्ल्ड को ही डोमिनेट करना चाहते हैं और ये कोवर्ड हैं, ये कायर हैं। ये कायर इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने दूसरे कुछ पोएट के ऊपर टॉन्ट कर दिया है, सेटायर कर दिया है, लेकिन अब ये डर गए हैं कि अब वो दूसरे पोएट भी इनके ऊपर सेटायर व्यंग लिखेंगे और इनकी धज्जियाँ उड़ा देंगे। उसके बाद वो तीसरे एक पोएट जिनका नाम लॉर्ड हैलीफैक्स है, उनके ऊपर अटैक करता है। वो कहता है कि ये तो ऐसे पोएट हैं जिनको सिर्फ फ्लैटरी ही पसंद है, इनको और कोई काम धाम नहीं है, कैसा भी घटिया LITERATURE लिखेंगे और लोग इनकी फ्लैटरी करेंगे और ये उनकी फ्लैटरी, जो घटिया घटिया पोएट है उनकी फ्लैटरी से खुश हो जाएँगे। उसके बाद जो फिफ्थ पार्ट स्टार्ट होता है 261 लाइन से 304 लाइन्स तक, उसमें वो अपना खुद का जो एटीट्यूड है लाइफ के लिए और प्रेजेंट टाइम के लिए वो थोड़ा बयान करते हैं। वो कहते हैं कि प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे परेशान मत करो। वो ये सब आह्वान इन घटिया पोएट को कर रहे हैं कि कुछ तुम अपने लेवल सुधारो और मेरे ऊपर कमेंट करना बंद करो, मुझे अकेला छोड़ दो।
और मैं, और अगर मैं किसी को कुछ कहता हूँ, मैं किसी के ऊपर सेटायर करता हूँ, तो ये उन लोगों के लिए है जो ये घटिया लोग हैं, ना कि जो अच्छे और ऑनेस्ट लोग हैं। उनको मैं कोई हार्म नहीं करना चाहता अपने सेटायर्स के थ्रू, ना उनकी रेपुटेशन को मैं कम करना चाहता हूँ, ना मैं उनकी इंसल्ट करना चाहता हूँ। और जो अच्छे और ऑनेस्ट जो ये राइटर्स हैं उनको मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो सिक्स्थ पार्ट है वो है 305 से 333 लाइंस तक। उसमें एक वो पोएट हैं जिनका नाम है हार्वे, उनके ऊपर नाम लेकर उनका अटैक करते हैं। वो उन्हें स्पोरस नाम का टाइटल देते हैं। ओल्ड टाइम्स में कभी एक घटिया पोएट हुआ करते थे और वो कहते हैं कि ये तो गधे का दूध पीते थे। तो वो जो ये हार्वी है इनका उनसे कंपेयर करता है और कहता है कि वो जो स्पोरस थे वो होमोसेक्सुअल थे। तो वो कहता है कि ये भी सेक्स, जो ये हार्वी हैं ये भी सेक्सुअल परवर्स आदमी है, बहुत ही मेलिशियस आदमी है, घटिया और डेंजरस आदमी है। ये सिर्फ अपने व्हील से सिर्फ एक बटरफ्लाई को ही मार सकते हैं। उसके बाद वो कहते हैं कि ये एक आदमी है लेकिन ये एक आदमी के अंदर मैन और वुमेन है, एक ही आदमी के अंदर एनिमल और डेमन है, और एक ही आदमी के अंदर ये जो रूप बदलने वाला सैटन है जिसे अशुभ माना जाता है वो है। तो इस प्रकार से उनकी इंसल्ट करते हैं। उसके बाद जो बिल्कुल लास्ट पार्ट है जो कि three three thirty four line से फोर नाइनटीन लाइन्स तक है, इसमें वो खुद के बारे में कहते हैं। वो खुद के बारे में डॉक्टर Arbuthnot को बताते हैं कि वो कभी भी फॉर्चून की पूजा नहीं करते, वो किस्मत के पीछे नहीं भागते हैं। वो अपने बारे में कह रहे हैं, वो कहते हैं कि मैं एक बोल्ड और करेजियस आदमी हूँ। मेरे माता पिता ने मेरी बहुत ही अच्छी परवरिश की। मेरे माता पिता इंग्लैंड के बहुत ही अच्छे नागरिक हैं और वो अपना अच्छे से जीवन व्यतीत कर रहे हैं। मैं भी उनकी तरह ही अपना जीवन व्यतीत करना चाहता हूँ और अच्छा काम करना चाहता हूँ। उसके बाद वो जो डॉक्टर Arbuthnot हैं उनके लिए अच्छी विशेष करते हैं। वो विश करते हैं कि आपकी हेल्थ ठीक हो जाए और आप भी एक अच्छी और प्रोपरस लाइफ जी पाए। हालाँकि उनका ये जो विशेष थी वो पूरी नहीं हुई और ये पोएम पब्लिश होने के आठ वीक बाद ही उनकी डॉक्टर Arbuthnot की डेथ हो गई थी। तो दोस्तों ये थी इस पोएम की summary. काफ़ी लंबी summary है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 419 lines की पोएम है, बहुत ही लंबी पोएम है। फिर भी मैंने इसके मेजर पॉइंट्स को आपके लिए कवर किया है। आशा है ये आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर ये आपको पसंद आई हो तो लाइक कर देना, पसंद ना आई हो तो डिसलाइक कर देना। ओके दोस्तों, बाय।